Hello, good morning students. आज हम अपने इस वीडियो में लेसन क्लोथ्स करने जा रहे हैं बच्चों। लास्ट वीडियो में मैंने आपको बताया था कि what clothes हम क्यों पहनते हैं, why do we need clothes, different clothes for different season. हमने यहाँ पर समर सीज़न, विंटर सीज़न और रेनी सीज़न के बारे में बात करी थी। बच्चों, आज मैं आपको एक बात याद बताती हूँ। Remember this about your clothes. Clothes के बारे में याद रखने वाली चीज़ें कि ऑलवेज वियर क्लीन क्लोथ्स, हमेशा साफ कपड़े पहनने चाहिए। क्लोथ्स फिट और सही अपनी नाप के होने चाहिए, ढीले ढाले नहीं होने चाहिए। अपने क्लोथ्स की केयर करनी चाहिए, ठीक है। Remember this about your clothes. Always wear clean clothes, wear clothes and fit you well, take care of your clothes, always tie the knot of shoe laces properly. हमेशा शू लेसेस, जूते के जो फीते होते हैं, शू लेसेस होते हैं, हमेशा उन्हें ठीक से बांधना चाहिए, ठीक है बच्चों। और रिमेंबर ये भी करना चाहिए, हमें याद रखना चाहिए, in rainy season wear cloth that cover your whole body, this will protect you from bites of mosquitoes. Sir, rainy season में क्या करना चाहिए, बारिश के मौसम में फुल कपड़े पहनने चाहिए जो आपकी पूरी बॉडी को ढक सके। हाफ स्लीव्स नहीं पहनने चाहिए, शॉर्ट्स नहीं पहनने चाहिए, बरमूडा नहीं पहनना चाहिए, फुल ड्रेस पहननी चाहिए, ट्राउज़र्स पहने, फुल स्लीव्स सूट पहने तो फुल स्लीव्स का सूट पहने, जिससे हमारी बॉडी पूरी ढकी रहे और वो हमें प्रोटेक्ट कैसे करेगी, मच्छर के काटने से, ठीक है, मॉस्किटो बिट से हमको प्रोटेक्ट करेगी। ये तो हमें कुछ बातें रिमेंबर करी। बच्चों, मैं तुम्हें एक चीज़ और बताती हूँ कि क्लोथ्स भी ट्रेडिशनल क्लोथ्स भी होते हैं। वो क्लोथ्स जो पीपल डिफरेंट स्टेट्स के लोग पहनते हैं, डिफरेंट टाइप्स के, तो वो क्या उनसे क्लोथ्स होते हैं, ट्रेडिशनल क्लोथ्स, कुछ स्पेशल क्लोथ्स होते हैं। इसके बारे में आपकी बुक में नहीं दिया है, बट मैं आपको ये बता रही हूँ कि traditional clothes people of different states in our country wear different types of clothes. Different state में डिफरेंट टाइप्स ऑफ क्लोथ्स पहनते हैं। Special clothes, we wear beautiful and colourful clothes during festival, birthday and wedding. अगर हम शादी में किसी के जाते हैं तो जो ब्राइडल ग्रूम होता है, ब्राइडल होती है, वो स्पेशल क्लोथ्स पहनते हैं बच्चों। हम अपने बर्थडे पे न्यू और डिफरेंट टाइप की स्पेशल क्लोथ्स पहनते हैं, तो स्पेशल ओकेशन में हम स्पेशल क्लोथ्स पहनते हैं, राइट बच्चों। अब हम आते हैं clothes from animals and plants.
कि we get cotton from cotton plants. ये मैंने लास्ट वीडियो में भी आपको बताया था कि कॉटन हमें कॉटन प्लांट से मिलती है और वूल हमें शीप से मिलती है। We get cotton from cotton plants, we get wool from sheep, we get leather from the skin of dead animal. Leather हमको कहाँ से मिलता है? मरे हुए जानवरों के स्किन से, ठीक है। Leather is use to make jackets, coat, shoes, bags, purses, gloves and belts. ये क्या है? लेदर का यूज़ किस किस चीज़ में किया जाता है? Jacket, coats, shoes, bag, purse and gloves. अब आपका यही एक असाइनमेंट हो गया बच्चों, नोट डाउन कर लीजिए। Write any two uses of leather. तो आप लिख सकते हो leather is use to make jackets, coats. मैंने टू पूछे, आपके पास मेन बहुत सारे हैं। इसके बाद है a rain coat is made of rubber and plastic. Rain coat किस चीज़ से बना होता है? रबड़ और प्लास्टिक से। We get rubber from rubber tree. और ये रबड़ हमको कहाँ से मिलती है? रबर ट्री से। We wear silk cloth on special occasion. जब स्पेशल ओकेशन होती है तो हम सिल्क के क्लोथ्स पहनते हैं, ये बहुत एक्सपेंसिव होते हैं। तो ये सिल्क हमें कहाँ से मिलती है? Silk clothes made from silk thread. We get silk from silk worm. Silk के कीड़ों से मिलती है। सिल्क का एक पेड़ के यहाँ थ्रेड होता है, जिस धागा, उससे हम सिल्क बनाते हैं बच्चों। ये बहुत एक्सपेंसिव और बहुत स्मार्ट होती है, बहुत सुंदर लगती है, अच्छी होती है, लुक वाइज देखने में बहुत ग्रेसफुल लगती है। तो अब हमें clothes from animals and plant से ही पता चल गया कौन कौन से हमको प्लांट से एंड क्लोथ्स मिलते हैं और कौन कौन से एनिमल से। एनिमल से स्किन, डेड स्किन, एनिमल्स की स्किन से हमको लेदर मिलता है, जिसका हम इतना पर यूज़ करते हैं, jacket, coat, shoes, bag etcetera. और रबड़ हमें, रबड़ और प्लास्टिक हमें रबड़ प्लांट से मिल जाती है, रबड़ ट्री से। सिल्क हमें सिल्क वॉर्म से मिल जाती है, ठीक है। कॉटन हमें कॉटन प्लांट से मिल जाती है और वूल हमें शीप से मिल जाती है। That's a clear बच्चों। नेक्स्ट वीडियो में हम टेकिंग केयर ऑफ क्लोथिंग पढ़ेंगे। ओके बच्चों, बाय।